Hello everyone, welcome to tasty foodie. खिचड़ी तो बहुत बार खाई होगी, पर ऐसी टेस्टी खिचड़ी कभी नहीं खाई होगी। तो फिर बनाते हैं खिचड़ी। यदि हमारी रेसिपी पसंद आती है, चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए। खिचड़ी बनाने के लिए हमने मसूर की दाल, चने की दाल, मूंग की दाल, उड़द की दाल, अरहर की दाल ली है। पाँच दालें हमने बराबर मात्रा में ली हैं। इसी में हम आधी कटोरी चावल डाल देंगे। दो तीन बार हम दाल चावल को धो लेंगे। दाल चावल को धो लिया है। कुकर में एक बड़ी चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल गर्म है। अब हम इसमें डाल देंगे जीरे, प्याज, हरी मिर्च। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा सॉफ्ट ही करना है। प्याज सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसमें सब्जियां ऐड कर देंगे। टमाटर, शिमला मिर्च, आलू, मटर। इसी में हम मसाले ऐड कर देंगे। हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, दो पिंच हींग डाल देंगे। दो तीन मिनट तक हम इसी तरह से चलाते हुए मसाले और सब्जियां भून लेंगे, जिससे सभी चीज़ें अच्छे से भुन जाएं। आप मनपसंद सब्जियां ऐड भी कर सकते हैं और जो आपको पसंद ना हो वो हटा भी सकते हैं। इसी में डाल देंगे हम दाल चावल। पाँच मिनट तक सभी चीज़ों को हम इसी तरह से चलाते हुए फिर से भून लेंगे। फ्रेंड्स, यदि रेसिपी पसंद आती है, चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए। पाँच मिनट तक सभी चीज़ों को हमने फिर से भून लिया है। अब हम इसमें तीन गिलास पानी डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और तीन सीटी आने पर गैस बंद कर देंगे। तीन सीटी आने पर गैस बंद कर दिया था। कुकर ठंडा हो गया है, खोल लेते हैं। खिचड़ी बनके तैयार है। अब हम सर्व कर लेते हैं। हमने खिचड़ी में ज़्यादा मसालों का यूज नहीं किया है। यदि आपको पसंद हो तो आप कर भी सकते हैं। रेसिपी पसंद आती है, चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए।